हाय देयर, आज के इस पार्ट में हम देखेंगे युप एंड रियली का आखिर हिंदी क्या होता है। तो ये वीडियो की शुरुआत करते हैं सबसे पहले स्लाइड में रियली। एक एग्जांपल लेते हैं, I rarely drink coffee, मतलब मैं कभी कभार कॉफ़ी पीता हूँ। कभी कभार यानी अक्सर नहीं, कभी कभार। एक और example, my father rarely runs, मतलब मेरे पापा कभी कभार दौड़ते हैं। या फिर my sister rarely eats fast food, जो फास्ट फूड है मेरे सिस्टर कभी कभार खाती हैं। नेक्स्ट स्लाइड में डिसलाइक समथिंग यानी किसी चीज़ को नापसंद करना। अब कोई चीज़ या कोई व्यक्ति भी हो सकता है। जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, आई हैट टी, मतलब मैं चाय से नफ़रत करता हूँ, या फिर कहें कि मैं चाय को पसंद नहीं करता। इसी चीज़ को आप ऐसे भी बोल सकते हो, I am not a big fan of tea. इसका मतलब भी हो जाता है कि मैं चाय को लाइक नहीं करता, या फिर आप बोल सकते हो I am not really fond of tea, मतलब मैं चाय का ज़्यादा शौकीन नहीं हूँ या शौकीन नहीं हूँ। सीधा सा मतलब कि मैं चाय को लाइक नहीं करता। आप देखते हैं युप, एक कॉन्वर्सेशन लेते हैं। स्पीकर ए स्पीकर बी से बोलता है, I guess everyone is here. मान लो आप लोगों का इंतज़ार कर रहे हो किसी पार्टी में, तो आप स्पीकर ए बोलता है बी से कि मुझे लगता है कि सब लोग आ गए हैं यहाँ पर। तो स्पीकर बी क्या बोलता है, युप हाँ, मतलब सीधा सा मतलब युप का होता है हाँ पॉजिटिव में। गेस सो मतलब मुझे भी ऐसा ही लगता है जैसा आपको लगता है। आई होप कि इस स्लाइड से आपको युप मीन्स हाँ का मतलब समझ में आया होगा। अब देख लेते हैं यहाँ पे जो वर्ब हमने यूज़ किया ड्रिंक, इसकी अलग अलग फॉर्म्स होती हैं, जैसे present form drink, drinks, past drink और third form drunk and ING form drinking. चाहे तो आप स्क्रीनशॉट लेकर अपने पास सेव रख सकते हैं। अब खुद से इंग्लिश बनाने की कोशिश करें। अगर आपने वीडियो ध्यान से देखा है तो आपके सामने दो सेंटेंस है, आप खुद से इंग्लिश बनाने की कोशिश करें। आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं और इंग्लिश बना सकते हैं। आई होप कि आपने इंग्लिश बना ली होगी। मुझे चाय पसंद नहीं है, मतलब आई हैट टी, मैं कभी कभार चाय पीता हूँ। I rarely drink tea. I hope कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching and see you next time.